नमस्कार, VKBNews की सबसे खास, सबसे सटीक और महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। महाराष्ट्र में कोरोना की रफ्तार तेज है, लेकिन राज्य सरकार ने अभी तक मुंबई में लोकल ट्रेन सेवा को बंद करने और एक से दूसरे जिले में यात्रा प्रतिबंध लगाने पर विचार नहीं किया है। उनका मानना है कि अभी स्थिति उतनी खराब नहीं है। तो दूसरी तरफ प्रवासियों की दिल दहलाने वाली तस्वीरें फिर नजर आने लगी है। मुंबई के लोकमान्य तिलक टर्मिनस पर उत्तर प्रदेश और बिहार के प्रवासी मजदूरों की भारी भीड़ नजर आ रही है। इसी बीच बुली बाई ऐप मामले में दिल्ली पुलिस की गिरफ्त में आए कंप्यूटर इंजीनियरिंग के छात्र नीरज बिश्नोई ने मुंबई पुलिस को स्लमबाई पुलिस कहकर तंज कसा है। उधर समीर वानखेड़े से जुड़े उत्पीड़न मामले में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग ने मुंबई पुलिस के कमिश्नर को 31 जनवरी को आयोग के अध्यक्ष विजय सांपला के सामने व्यक्तिगत रूप से पेश होने के लिए कहा है। वहीं बॉम्बे हाई कोर्ट ने सार्वजनिक अवकाश को लेकर एक मामले में चुटकी ली है। वैसे भी हमारे देश में काफ़ी सार्वजनिक छुट्टियां हैं, अब समय आ गया है कि इन्हें कम करना चाहिए। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
महाराष्ट्र में कोविड की रफ्तार काफ़ी तेज़ है। गुरुवार को बीते 24 घंटों के दौरान छत्तीस हज़ार दो सौ पैंसठ नए मरीज मिले हैं। इसी के साथ राज्य में पॉजिटिविटी रेट नौ दशमलव सात एक फीसदी तक पहुंच गया है। हालांकि शुक्र की बात है कि जिस अनुपात में कोविड केस मिल रहे हैं, उस हिसाब में मृत्यु दर बेहद कम है। गुरुवार को राज्य में तेरह मरीजों की मौत हुई है। नए मामलों में से उनासी ओमिक्रॉन के हैं। इनमें से सत्तावन मुंबई से है। ठाणे नगर निगम क्षेत्र से सात, Nagpur से छः, पुणे नगर निगम क्षेत्र से पाँच, पुणे ग्रामीण से पाँच और पिंपरी चिंचवड नगर निगम क्षेत्र से ओमिक्रॉन का एक केस मिला है। राज्य में अब तक ओमिक्रॉन के आठ सौ छिहत्तर मरीज मिल चुके हैं। स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कहा कि महाराष्ट्र में कोविड 19 के मामले लगातार हो रहे इजाफे के बावजूद अस्पताल में भर्ती होने वाले मरीजों की संख्या कम है। इसलिए राज्य सरकार ने अभी तक मुंबई में लोकल ट्रेन सेवाओं को बंद करने और एक से दूसरे जिले में यात्रा प्रतिबंध लगाने पर विचार नहीं किया है। उन्होंने कहा कि राज्य में वीकेंड लॉकडाउन और नाइट कर्फ्यू लागू करने के बारे में चर्चा हुई, लेकिन इस संबंध में अभी तक कोई निर्णय नहीं लिया गया है। इसी बीच धारावी एक बार फिर कोरोना का हॉटस्पॉट बन रहा है। गुरुवार को यहां कोरोना के 107 नए मरीज मिले हैं, जो अब तक के सबसे ज्यादा मामले बताए जा रहे हैं। महज 24 घंटे में यहां नए मरीजों की संख्या में 24 फीसदी की बढ़ोतरी हुई है। फिलहाल यहां का पॉजिटिविटी रेट 11 फीसदी है।
कोरोना की पहली लहर में अचानक लॉकडाउन के बाद बड़े शहरों से घर लौटने वाले प्रवासियों की दिल दहला देने वाली तस्वीरें हम सबने देखी हैं। महामारी की तीसरी लहर में एक बार फिर ऐसा ही नज़ारा दिख रहा है। मुंबई के लोकमान्य तिलक टर्मिनल्स पर उत्तर प्रदेश और बिहार के प्रवासी मजदूर डेरा जमाए हैं। यहीं से उत्तर प्रदेश और बिहार जाने वाली ज़्यादातर ट्रेनें रवाना होती है। मुंबई के प्रवासियों में बड़ी संख्या इन्हीं इलाकों के लोगों की है। सबकी कोशिश है कि कैसे भी लॉकडाउन से पहले अपने गांव, अपने घर पहुंच जाएं। लॉकडाउन की आशंका से प्रवासी और खासतौर पर मजदूर बेहद डरे हुए हैं। उनका कहना है कि यहाँ रुके तो भूखे मरने की नौबत आ जाएगी। ऐसे में यहाँ रहकर क्या करें। लोकमान्य तिलक स्टेशन पर गुरुवार रात से भीड़ के बढ़ने का सिलसिला जो शुरू हुआ वो शुक्रवार सुबह भी जारी रहा। सिर पर बोरा, बैग और अटैची बाल्टी लिए मजदूर लोग लोकमान्य तिलक टर्मिनल्स पर पहुंच रहे थे। ज्यादातर की ट्रेन सुबह पाँच बजकर पच्चीस मिनट पर या उसके बाद की थी, लेकिन लोग लॉकडाउन की दहशत के बीच रात को ही स्टेशन पहुंच गए। स्टेशन के अंदर जाने लगे तो पुलिस ने अंदर ही नहीं जाने दिया। पुलिस ने उन्हें डंडे का जोर दिखाया। कहते सुना गया कि क्यों चले आते हो बिहार यूपी से, जब भागना ही होता है। बेबस लाचार मजदूर स्टेशन के सामने बैठ गए। ट्रेन सुबह थी, रात को पहुंचे तो चिंता टिकट की थी। टिकट किसी के पास नहीं। सभी ने प्लान किया कि जनरल में चढ़ जाएंगे। बुली बाई ऐप मामले में दिल्ली पुलिस की गिरफ्त में आए कंप्यूटर इंजीनियरिंग के छात्र नीरज बिश्नोई ने मुंबई पुलिस द्वारा की गई गिरफ्तारियों के लिए पुलिस का मजाक उड़ाया। आरोपी ने ट्वीट करके मुंबई पुलिस को स्लम बाई पुलिस बताया और गलत लोगों को गिरफ्तार करने की बात कही। ट्विटर पर आरोपी ने स्वीकार किया कि बुली बाई ऐप उसने बनाया है। मुंबई पुलिस बेकसूर लोगों को जल्द रिहा कर दे। पुलिस की पूछताछ में आरोपी ने बताया कि उसने बुली बाई ऐप नवंबर में ही बना लिया था, लेकिन इसे नवंबर में अपडेट कर मुस्लिम महिलाओं की तस्वीरें डाली। आरोपी ने ऐसी हरकत क्यों की और इस साजिश में इसके साथ और कौन-कौन शामिल है, इसकी जांच जारी है। पुलिस सूत्रों का कहना है कि आरोपी ने सनक की वजह से वारदात को अंजाम दिया। एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने बताया कि मूल रूप से राजस्थान का रहने वाला नीरज का परिवार असम के जोरहाट में रहता है। उसके पिता दशरथ बिश्नोई कारोबार के सिलसिले में असम में शिफ्ट हो गए थे। अब उसके परिवार में मां और दो बहनें हैं। कोविड काल में नीरज ने इंजीनियरिंग में दाखिला लिया। एडमिशन के बाद उसका कॉलेज कोविड की वजह से नहीं खुला। वह घर से ही पढ़ाई कर रहा था। उसने बुली बाई ऐप को प्रमोट करने के लिए ट्विटर हैंडल बनाया। इसके बाद 31 दिसंबर को एक और हैंडल बनाकर ट्वीट करना शुरू किया। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के पूर्व जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े से जुड़े उत्पीड़न मामले में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग ने मुंबई के पुलिस कमिश्नर को 31 जनवरी को आयोग के अध्यक्ष विजय सांपला के सामने व्यक्तिगत रूप से पेश होने के लिए कहा है।
Narcotics control bureau Sameer Wankhede की उस शिकायत की जांच कर रहा है, जिसमें उन्होंने कहा था कि नवाब मलिक के उनके दलित होने के बावजूद उन्हें मुस्लिम धर्म का बताया। इससे उनका और उनके पूरे परिवार का मानसिक उत्पीड़न हुआ है। पुलिस आयुक्त को जारी समन में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के निदेशक ने कहा कि अध्यक्ष विजय सांपला ने 31 जनवरी को सुबह 11 बजे आपके साथ लोकनायक भवन, नई दिल्ली में अपने कक्ष में व्यक्तिगत रूप से एक बैठक तय की है। इसलिए आपको कार्रवाई रिपोर्ट और संबंधित फाइलों, केस डायरी सहित सभी प्रासंगिक दस्तावेजों के साथ सुनवाई के लिए व्यक्तिगत रूप से पेश होना है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने राज्य सरकार से इस मामले में कोई अंतिम निर्णय नहीं लेने की सिफारिश की है, जब तक कि जांच आयोग के पास लंबित है। एनसीबी के जोनल डायरेक्टर रहे समीर वानखेड़े का ट्रांसफर डीआरआई में हो गया है। मुंबई एनसीबी में जोनल डायरेक्टर पद पर आने से पहले समीर वानखेड़े इसी विभाग में थे। यहाँ रहने के दौरान उन्होंने कई सेलिब्रिटीज को पकड़ा था। बॉम्बे हाईकोर्ट ने कहा है कि सार्वजनिक अवकाश का किसी के पास मौलिक अधिकार नहीं है। वैसे भी हमारे देश में काफी सार्वजनिक छुट्टियां हैं। संभवतः अब इन छुट्टियों की संख्या को बढ़ाने की बजाय इनके कम करने का समय आ गया है। किसी दिन को सार्वजनिक छुट्टी घोषित करना अथवा उसे वैकल्पिक अवकाश बनाना है, यह सरकार का नीतिगत मामला है। ऐसे में यह नहीं कहा जा सकता है कि किसी दिन को सार्वजनिक छुट्टी न घोषित करने से किसी के मौलिक अधिकार का हनन होता है। न्यायमूर्ति गौतम पटेल व न्यायमूर्ति माधव जामदार की खंडपीठ ने यह बात सिलवासा निवासी किशन भाई घुटिया की ओर से दायर याचिका को खारिज करते हुए कही। याचिका में मांग की गई थी कि 2 अगस्त को सार्वजनिक अवकाश घोषित किया जाना चाहिए, क्योंकि इसी दिन उन्नीस सौ चौवन में केंद्र शासित प्रदेश दादरा एवं नगर हवेली ने पुर्तगाली शासन से स्वतंत्रता प्राप्त की थी। 29 जुलाई 2021 को 2 अगस्त के सार्वजनिक अवकाश को खत्म कर दिया गया था। याचिका में कहा गया था कि यदि 15 अगस्त के दिन देश का स्वतंत्रता दिवस होने के चलते सार्वजनिक अवकाश के रूप में घोषित किया जा सकता है, तो 2 अगस्त को दादरा नगर हवेली के लिए सार्वजनिक छुट्टी क्यों नहीं घोषित की जा सकती है। याचिका में मुख्य रूप से साल 2022 की सार्वजनिक छुट्टियों को लेकर अक्टूबर 2021 में जारी की गई अधिसूचना को आंशिक रूप से अवैध घोषित करने की मांग की गई थी।
चुनाव आयोग ने इस बार किसी भी तरह की कोताही बरतने के मूड में नहीं है। चुनाव आयोग ने इस बार तैयारी की है। यदि किसी रैली में कोरोना नियमों का उल्लंघन होता है तो उसे तत्काल रोक दिया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट ने नीट, ओबीसी, ईडीडब्ल्यूएस कोटा मामले पर अपना फैसला सुना दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने इस सत्र के लिए सरकार की 27% ओबीसी आरक्षण की योजना को मंजूरी दे दी है। वहीं अलीगढ़ में नागरिकों के एक समूह ने जिला अधिकारियों से एक प्रस्तावित धर्म संसद कार्यक्रम आयोजित करने की अनुमति नहीं देने को कहा है। इसी बीच संयुक्त किसान मोर्चा ने जारी एक बयान में कहा है कि प्रधानमंत्री के जीवन के लिए खतरा पूरी तरह से मनगढ़ंत लगता है। यह बहुत खेद की बात है कि अपनी रैली की विफलता को छिपाने के लिए पंजाब राज और किसान आंदोलन दोनों को बदनाम करने की कोशिश की गई है। उधर उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत की सुरक्षा में बड़ी लापरवाही सामने आई है। एक कार्यक्रम के दौरान उधम सिंह नगर के काशीपुर में अज्ञात युवक छुरा लेकर रावत के मंच पर पहुंच गया।
देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
बीते साल पश्चिम बंगाल में हुए विधानसभा चुनाव के दौरान नियमों में ढिलाई के चलते आलोचना का शिकार होने वाला चुनाव आयोग इस बार किसी भी तरह की कोताही बरतने के मूड में नहीं है। चुनाव आयोग ने इस बार तैयारी की है कि यदि किसी रैली में कोरोना नियमों का उल्लंघन होता है तो उसे तत्काल रोक दिया जाए। इसके अलावा संबंधित अधिकारियों को लापरवाही के आरोपों में सस्पेंड किया जाएगा। यूपी, पंजाब समेत पांच राज्यों में चुनाव को लेकर आयोग ने होम मिनिस्ट्री से कहा है कि रैलियों में यदि कहीं भी नियमों का उल्लंघन होता है तो फिर national and state disaster management act के तहत अधिकारियों की जवाबदेही तय की जाए। पश्चिम बंगाल में इस तरह की सख्ती कम ही देखने को मिली थी। इसके अलावा आयोग की ओर से पार्टियों को सलाह दी गई है कि वे ज्यादा से ज्यादा वर्चुअल तरीके से ही रैलियां करें। यही नहीं, राजनीतिक दलों से चुनाव आयोग के अंडरटेकिंग लेने का भी प्लान बनाया गया है कि नियमों का उल्लंघन नहीं करेंगे। आयोग ने जिला प्रशासन को भी निर्देश देने का फैसला लिया है कि भीड़ न जुटने दी जाए। हेल्थ मिनिस्ट्री ने भी कोरोना नियमों का पालन करते हुए छोटी रैलियां ही आयोजित करने का सुझाव दिया है। चुनाव आयोग के सूत्रों ने कहा कि इस बार रैलियों में गाइडलाइंस कड़ी रहेंगी। नामांकन दाखिल करने, घर घर प्रचार करने से लेकर बड़ी रैलियों तक कोरोना के सख्त नियम लागू किए जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को नीट ओबीसी ईडब्ल्यूएस कोटा मामले पर अपना फैसला सुना दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने इसी सत्र के लिए सरकार की 27% ओबीसी आरक्षण की योजना को मंजूरी दे दी है। अदालत के फैसले के बाद काउंसलिंग का रास्ता अब साफ हो गया है। बता दें कि इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को फैसला सुरक्षित रखने के बाद कहा था कि राष्ट्रहित में नीट पीजी काउंसलिंग शुरू होनी जरूरी है। सुप्रीम कोर्ट ने आज फैसला सुनाते हुए 27% ओबीसी, 10% आर्थिक कमजोर वर्ग आरक्षण को मंजूरी दे दी है। केंद्र ने 27% ओबीसी और 10% आर्थिक कमजोर वर्ग आरक्षण को सही ठहराते हुए काउंसलिंग शुरू करने की अनुमति मांगी थी। वहीं याचिकाकर्ताओं ने नई आरक्षण नीति पर रोक की मांग की है। प्रदर्शन कर रहे रेजिडेंट डॉक्टर्स के लिए ये बड़ी राहत की बात है। कोर्ट ने अपने फैसले में यह भी कहा है कि काउंसलिंग का प्रोसेस जल्द शुरू किया जाना चाहिए। एमसीसी जल्द ही काउंसलिंग और एडमिशन का नया शेड्यूल अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर जारी करेगा। सुप्रीम कोर्ट ने इस सत्र के लिए जारी आरक्षण को मंजूरी देते हुए कहा है कि आगे के सेशन के लिए कोटा सीटों पर आरक्षण के मामले पर कोर्ट मार्च के महीने में सुनवाई करेगा। बता दें कि लंबे समय तक रेजिडेंट डॉक्टर्स ने काउंसलिंग शुरू करने की मांग के साथ प्रदर्शन किए थे। सनातन हिंदू सेवा संस्था ने वर्तमान राजनीति में संतों की भूमिका के विषय पर 22-23 जनवरी को अलीगढ़ में एक और धर्म संसद आयोजित करने का प्रस्ताव रखा है। अलीगढ़ जिला प्रशासन ने हालांकि कहा कि उन्हें इस तरह के आयोजन के लिए कोई लिखित अनुरोध नहीं मिला है।
इस बीच अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय छात्र संघ के पूर्व अध्यक्ष सलमान इम्तियाज के नेतृत्व में नागरिकों के एक समूह ने जिलाधिकारियों से यहां एक प्रस्तावित धर्म संसद कार्यक्रम आयोजित करने की अनुमति नहीं देने को कहा है। उनका दावा है कि इससे उत्तर प्रदेश में माहौल खराब हो सकता है। गौरतलब है कि 16 से 19 दिसंबर तक हरिद्वार के वेद निकेतन धाम में आयोजित कार्यक्रम में प्रतिभागियों द्वारा कथित तौर पर मुसलमानों के खिलाफ हिंसा भड़काने वाले बेहद भड़काऊ भाषण दिए गए थे। इम्तियाज ने कहा कि हाल ही में हरिद्वार और छत्तीसगढ़ में आयोजित धर्म संसद के कार्यक्रमों में एक धर्म विशेष के खिलाफ आह्वान किया गया, जिससे माहौल खराब हुआ। इस बात की पूरी संभावना है कि इस आयोजन में भड़काऊ बातों पर चर्चा की जाएगी, जिससे सांप्रदायिक रूप से संवेदनशील अलीगढ़ में माहौल खराब हो सकता है। किसी भी हाल में यहाँ धर्म संसद की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। संयुक्त किसान मोर्चा ने कहा है कि पंजाब के फिरोजपुर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यक्रम में बाधा डालने के इरादों से किसान संगठनों का विरोध करने का कोई कार्यक्रम नहीं था। किसान संगठन ने कहा कि 2 जनवरी को पंजाब भर में और 5 जनवरी को जिला और तहसील मुख्यालयों पर ग्राम स्तर पर विरोध और पुतला जलाने के विभिन्न कार्यक्रमों की घोषणा की गई थी। 5 जनवरी को जिला और तहसील मुख्यालयों पर शांतिपूर्ण विरोध प्रदर्शन का उल्लेख करते हुए कहा गया है कि जब कुछ किसानों को पुलिस के फिरोजपुर के जिला मुख्यालय में जाने से रोका तो उन्होंने कई जगहों पर सड़क पर बैठकर विरोध किया। मौके के वीडियो से यह स्पष्ट है कि प्रदर्शनकारी किसानों ने प्रधानमंत्री के काफिले की ओर जाने का कोई प्रयास नहीं किया। उस काफिले के पास सिर्फ बीजेपी का झंडा लिए और नरेंद्र मोदी जिंदाबाद के नारे लगाने वाला एक गुट पहुंचा था। इसलिए प्रधानमंत्री के जीवन के लिए खतरा पूरी तरह से मनगढ़ंत लगता है। संगठन ने कहा कि यह बहुत खेद की बात है कि अपनी रैली की विफलता को छिपाने के लिए पंजाब राज्य और किसान आंदोलन दोनों को बदनाम करने की कोशिश की गई। बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी का काफिला बुधवार को फिरोजपुर में प्रदर्शनकारियों द्वारा नाकेबंदी की वजह से एक फ्लाईओवर पर फंस गया था, जिसके बाद वह रैली समेत किसी भी कार्यक्रम में शामिल हुए बिना पंजाब से लौट गए। पंजाब में पीएम मोदी की सुरक्षा में चूक के कारण पूरे देश में बवाल मच गया है। इसी बीच उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत की सुरक्षा में बड़ी लापरवाही सामने आई है। एक कार्यक्रम के दौरान उधम सिंह नगर के काशीपुर में अज्ञात युवक छुरा लेकर रावत के मंच पर पहुंच गया। इसके बाद अफरा तफरी मच गई। दरअसल एक कार्यक्रम के दौरान हरीश रावत मुख्य अतिथि के रूप में शिरकत करने पहुंचे थे। जनसभा के दौरान हरीश रावत अपना संबोधन खत्म करने के बाद नीचे उतर ही रहे थे कि एक अधेड़ अचानक मंच पर पहुंच गया और संबोधन स्थल पर पहुंचने के बाद उसने माइक से जय श्री राम के नारे लगाने शुरू कर दिए। इस गतिविधि का कांग्रेस ने जब विरोध किया तो अधेड़ ने छुरा निकाल लिया और जय श्री राम नहीं बोलने पर जान से मारने की धमकी देने लगा। इसके बाद मंच पर अफरा तफरी मच गई। कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने उसे नीचे उतार दिया और छुरा कब्जे में लेकर उसे पुलिस के हवाले कर दिया। इस बीच कांग्रेस ने आरोप लगाया है कि यह प्रशासन की बड़ी चूक है। देखा जाए तो नेताओं पर हमले का कनेक्शन पुराना है। जब ममता बनर्जी पर नंदीग्राम में कथित रूप से हमला हुआ तो कांग्रेस का एक वर्ग सहानुभूति जताने में लगा हुआ था और दूसरा इसे पाखंड बता रहा था।
तालिबान ने पाकिस्तान को फिर चेतावनी दी है। उसने दो टूक कहा है कि वह सीमा पर किसी भी तरह की बाउंड्री नहीं बनाने देगा। इसी बीच तीसरी लहर के प्रकोप से बचने के लिए इस बार कोई भी देश ढिलाई नहीं बरतना चाहता। चीन और हांगकांग ऐसे देश हैं जो जीरो कोविड पॉलिसी पर काम कर रहे हैं। वे रूसी वैज्ञानिकों ने कहा है कि इस दशक के आखिरी तक धरती के सबसे बड़े परमाणु बम से 30 गुना ज्यादा शक्तिशाली एस्टेरॉयड हमारे ग्रह के बहुत करीब आ रहा है। तो दुनिया भर में भविष्य में खेती कैसे होगी, इसका एक नज़ारा अमेरिका में देखने को मिला है। दिग्गज अमेरिकी कंपनी जॉन डीरे ने पहला बिना ड्राइवर के चलने वाला ट्रैक्टर तैयार किया है। यह ट्रैक्टर किसान अपने स्मार्टफोन से कंट्रोल कर सकेंगे। वहीं भारत के अपाचे हेलीकॉप्टर के जवाब में 30 लड़ाकू हेलीकॉप्टर खरीदने के सपने देख रही पाकिस्तानी सेना को करारा झटका लगा है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
तालिबान ने पाकिस्तान को चेतावनी देते हुए कहा है कि वह डुरंड सीमा पर बाड़ नहीं लगाने देगा। एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान ने कड़ी चेतावनी देते हुए कहा कि वह सीमा पर किसी भी तरह की बाउंड्री नहीं बनाने देगा। तालिबान की सत्ता अफगानिस्तान में आने के बाद भी दोनों देशों के बीच संबंध बेहतर नहीं हुए हैं। उल्टे कई मुद्दों पर अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच तनाव में इजाफा हुआ है। तालिबान के कमांडर मावली सनाउल्लाह सानगी ने कहा कि हम कभी भी और किसी भी तरह से बाउंड्री नहीं बनाने देंगे। पाकिस्तान ने पहले जो भी किया था वह कर लिया, लेकिन अब हम उन्हें ऐसा कुछ भी नहीं करने देंगे। अब यहाँ कोई भी फेंसिंग नहीं हो पाएगी। तालिबान का यह कड़ा रिएक्शन बताता है कि सीमा विवाद को लेकर दोनों देशों के बीच स्थिति कितनी तनावपूर्ण हो चुकी है। दरअसल पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी ने पिछले दिनों कहा था कि अफगानिस्तान के साथ सीमा विवाद शांतिपूर्ण तरीके से और कूटनीतिक प्रयासों के जरिए किया जाएगा। गौरतलब है कि अफगानिस्तान की सत्ता में आए तालिबान का पाकिस्तान के नेतृत्व की ओर से खुला समर्थन किया गया था, लेकिन इसके बाद भी तालिबान का यह रुख उसकी चिंताओं को बढ़ाने वाला है। तीसरी लहर के प्रकोप से बचने के लिए इस बार कोई भी देश ढिलाई नहीं बरतना चाहता। ऐसे में सभी देशों ने कड़े नियम लागू किए हैं, लेकिन चीन और हांगकांग ऐसे देश हैं जो जीरो कोविड पॉलिसी पर काम कर रहे हैं। यहाँ पर आइसोलेशन के नियम दुनिया के अन्य देशों से कहीं ज्यादा कठिन है। इन आइसोलेशन वार्ड में एक बार जाने वाले व्यक्ति को यह तक नहीं पता होता कि वह वापस कब आएगा। लंदन से हांगकांग पहुंचे एक व्यक्ति में कोरोना संक्रमण पाया गया था। इसके बाद उन्हें आइसोलेट कर दिया गया। उसने बताया कि वह 24 घंटे एक बंद कमरे में बिताता है। सुबह उठने, सोने और खाने का समय नियंत्रित है। सुबह आठ बजे एक अलार्म के माध्यम से उन्हें उठाया जाता है। उन्हें नियमित समय पर भोजन दिया जाता है। बाकी दिन नेटफ्लिक्स व सोशल मीडिया पर बीतता है। दोपहर का वक्त गुजारना मुश्किल होता है क्योंकि वह तब तक सोशल मीडिया व नेटफ्लिक्स से भी ऊब चुके होते हैं। दरअसल हांगकांग में कोरोना संक्रमित मरीजों के लिए विशेष नियम बनाया गया है। आइसोलेशन वार्ड में रहते हुए उनकी दो बार निगेटिव रिपोर्ट आनी चाहिए। इसके बाद उन्हें फिर से दो सप्ताह के लिए अलग रखा जाएगा। इसके बाद ही उन्हें बाहर निकलने की अनुमति है।
रूसी वैज्ञानिकों ने कहा है कि इस दशक के आखिरी तक धरती के सबसे बड़े परमाणु बम से 30 गुना ज़्यादा शक्तिशाली एस्टेरॉयड हमारे ग्रह के बहुत करीब आ रहा है। वैज्ञानिकों ने हाल ही में गणना करके यह अनुमान लगाया है कि एस्टेरॉयड अपोफिस या तबाही का देवता अप्रैल दो हज़ार उनतीस में धरती के बेहद करीब से गुजरेगा। पहले अनुमान लगाया गया था कि यह एस्टेरॉयड साल दो हज़ार अड़सठ में गुजरेगा, लेकिन ताज़ा गणना में इसे गलत पाया गया है। रूसी वैज्ञानिकों ने बताया कि यह विशाल आसमानी चट्टान अपोफिस धरती की सतह से उनचालीस हजार किलोमीटर की दूरी से गुजरेगा। स्पुतनिक की रिपोर्ट के मुताबिक यह वही दूरी है जहां पर वर्तमान समय में टीवी पर चैनलों के प्रसारण के लिए सैटेलाइट स्थापित किए जाते हैं। अपोफिस कितना शक्तिशाली है, इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि यह अगर पृथ्वी से टकराता है तो अट्ठासी करोड़ टन टीएनटी के विस्फोट के बराबर असर होगा। यह एस्टेरॉयड एक हज़ार एक सौ पंद्रह फुट चौड़ा है और बहुत तेजी से धरती की ओर बढ़ रहा है। तबाही का देवता अपोफिस फ्रांस के एफिल टावर से आकार में बड़ा है। अपोफिस एस्टेरॉयड की खोज अमेरिका के एरिजोना की वेधशाला ने उन्नीस जून दो हज़ार चार को की थी। इसके बाद से एस्टेरॉयड पर वैज्ञानिकों की नजर है। दुनिया भर में भविष्य में खेती कैसे होगी, इसका एक नज़ारा अमेरिका में दिखने लगा है। दिग्गज अमेरिकी कंपनी जॉन डीरे ने पहला बिना ड्राइवर के चलने वाला ट्रैक्टर तैयार किया है। यह ट्रैक्टर किसान अपने स्मार्टफोन से कंट्रोल कर सकेंगे। यह ट्रैक्टर इतना स्मार्ट है कि इसके सामने अगर कोई पशु आ जाता है तो वह जुताई करना बंद कर देगा। यह सेल्फ ड्राइविंग ट्रैक्टर किसान दिन हो या रात चौबीस घंटे कभी भी चला सकेंगे। कंपनी ने इस ट्रैक्टर का नाम एट are रखा है। कंपनी का दावा है कि इस ट्रैक्टर से दुनिया में कर्मचारियों का संकट खत्म हो जाएगा। इस ट्रैक्टर में छह जोड़ी कैमरे लगाए गए हैं और यह आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लैस है। इस तकनीक से लैस होने की वजह से ट्रैक्टर अपने चारों ओर हर चीज की आसानी से जांच कर सकता है। कंपनी ने यह भी कहा है कि कैमरा और कंप्यूटर को किसी भी वर्तमान ट्रैक्टर में मात्र एक दिन में लगाया जा सकता है। कंपनी इस साल ऐसे 20 ट्रैक्टर बनाने जा रही है और आने वाले वर्षों में बड़े पैमाने पर इसका निर्माण किया जाएगा। कंपनी ने अभी इस ट्रैक्टर के दाम की घोषणा नहीं की है। वहीं ब्रिटेन के किसानों के यूनियन ने इस ट्रैक्टर का स्वागत किया है। भारत के अपाचे हेलीकॉप्टर की जवाब में 30 लड़ाकू हेलीकॉप्टर खरीदने के सपने देख रही पाकिस्तानी सेना को करारा झटका लगा है। अमेरिका के इंजन को लेकर रोक के बाद पाकिस्तान ने तुर्की से 30 अत्याधुनिक हेलीकॉप्टर को खरीदने की योजना को त्याग दिया है। दोनों देशों के बीच साल 2018 में इस 1.5 अरब डॉलर के हेलीकॉप्टर समझौते पर सहमति बनी थी। पाकिस्तान के साथ यह डील रद्द होने से तुर्की के राष्ट्रपति एर्दोगान को भी बड़ा झटका लगा है। तुर्की के इस हेलीकॉप्टर के लिए यह पहला विदेशी सौदा था जो अब रद्द हो गया है। दरअसल अमेरिका ने पाकिस्तान को बड़ा झटका देते हुए तुर्की में बने 30 लड़ाकू हेलीकॉप्टरों की आपूर्ति पर रोक लगा दी थी। अमेरिकी इंजन लगे होने की वजह से इस हेलीकॉप्टर को निर्यात करने से पहले मंजूरी लेना होता है।
तुर्की ने पाकिस्तान के साथ समझौते के लिए अमेरिका को काफी मनाने की कोशिश की, लेकिन उसके रुख में कोई बदलाव नहीं आया। इसके बाद पाकिस्तानी सेना भारत के अपाचे की तोड़ के लिए जब चीन से अटैक हेलीकॉप्टर खरीदने के लिए बातचीत कर रही है। पाकिस्तानी सेना के प्रवक्ता मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने चीन के हेलीकॉप्टर को लेकर चल रही बातचीत की पुष्टि की है। उन्होंने कहा कि हम अब आगे बढ़ चुके हैं।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।